हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल विजिसास इंडियन किचन में आज हम बनाएंगे मसूर दाल की पकोड़े की ग्रेवी अली सब्जी जो खाने में बहुत ही लाजवा और स्वादेश होती है और एक बार जरू बनाकर खाएं और हमें कोमेंट कर करके लिख कर बताएं कैसा लगा आपको हमारे रेसिपी हमारे रेसिपी आपको अगर अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक किजिए चैनल को सब्सकार करना बिल्कुल ना भूले और फ्रेंड्स और फेमिली में सेर किजिए तो चलिए बनाते हैं मसूर दाल की पकोड कोड़े की रसेदार सबजी जो खाने में बहुत ही जवाब और स्वादिश्ट होती है तो चलिए हम देख लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें क्या क्या करना पड़ेगा तो हमने एक कटोरी इस से मसूर का दाल रात वर विहों के रख लिया था और इसे सुबा हमने साफ पा तो देखिए हमने मिक्सर में इसे मिक्सर के जार में इसे फाइन पेश्ट बना लिया है इस तरह से पेश्ट बना ले अब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च चोब से साथ हरी मिर्च ठी और 20 बाइजयर लसुन की खलिया थी जिसे हमने इसे मिक्सर में इसे भी पेश्ट बना लिया है इसमें से हम डालेंगे एक चमच भरके थोड़ा लसुन इसमें पढ़ता है मसूल का दाल है इससे टेश ज्यादा आता है तो इसमें हमने इस चमच से डेश चमच लगवा हरीमिच और लसुन का पेश डाल दिया है आप अगर चाहें तो एक बार एक प्याज भी डाल सकते हैं लेकिन हम प्याज नहीं यूज कर रहा है और इसमें डालेंगे हल्दी इस चमच से एक चमच और थोड़ी सीती कि लाज मिच तीखा अपने भी साब से ले सकते हैं हम थोड़ तीखा मना रहा है है कर लेते हैं अच्छे से मिक्स कर लेना है अब बारिस का ताय बारिस का मौसम है सबजी-हरी सबजी मिन्ने में थोड़ा दिक्कता आ रहे हैं और लोगडाउन भी लगा हुआ है बिहार में हम लग है यहां संपुर्ण लोगडाउन लगा हुआ है तो इसलिए था परिशानी और घरी का सुखे सब्सक्राइब सुखे मने समान से हैं हम लोग को कुछ कुछ बना के अभी चलाना पड़ रहा है यह अच्छा लगता है कभी कदार खाने में कोई दिख करते ही हैं तो हमने के लिए इस में हम डालेंगे सर्सो कावयल हम बताते हैं हर बार जिदेके कोई भी कोबीमाल में आप फ्राय कर सकते हैं लेकिन सरसौगा लेज़ु था करते हैं तो हम इसमें डाल देते हैं फ्राय करना है तो थोड़ा ज्यादा ही रोच करेंगे सब्जी के लिए थोड़ा निकालने में अगर ज्यादा होगा तो जब सब्जी बनाएंगे तब एक एक करके इसको तेल गरम हो जाएगा उसके बाद इसमें हम डालेंगे पकोरी बनाने के लिए कर लेते हैं अच्छे से फ्राइ करना है देखिए हम बताना भूल गया थे हमने एक चमच के लगवर गोटा मसूर का दाल रख लिया था इसे हम पेश्च में इसमें मिलाएंगे इससे देखने में पकोरा ज्यादा अच्छा लगता है तो इस तरह से अभी डाल लीजिए इच् कोई बात नहीं है ऐसे हम डाल दिये हैं इससे पकोरा देखने में अच्छा लगता है ता हमारे तेल अच्छे से घरम हो गया है अब इसमें हम एक एकर कर लेंगे अपना पकोरा तह तो इस दरह का चमच लिए हैं एस तरह से एक एकर कर टाल लेंगे चोटा बढ़ा आपका जितना जैसा इच्छा हो उससलिटी आप पकोरा तल सकती है, यह बहुत नाजवाब लगता है, इसका पकोरा के सबसी भी, वहादा ऐसे आप चाई के साथ कभी बनाकर खा सकती है, बहुत टेश्टी लगता है एक बार ज़रूर बना इस तरह से जितना आटे उतना आप पकोरा डाल लीचिए और फिर इसे पांच मिर्ट बाद हम इसे चलाकर इसे फ्राई कर लेंगे अच्छे से तेल अच्छे से गरम हो जाए उसके बाद ही डालें तो देखिए कितना चप मेरा पकोरा फूल जी रहा है हमने फ्लेम को हाई ही रखा है हाई पर ही हम फ्राई करेंगे तो देखिए हमारा पकोरा अच्छे से फ्राई हो गया है इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और इसी तरह से हम सारे पकोरी अपना तल लेंगे तरह से तरह सारे पकोरी को तल लेंगे एक एक करके आप चाहे तो हाथ से भी डाल सकते हैं लेकिन हमने चमत से ही डाला है तरह से हमार थाई कर देंगे चलाते हुए तो देखिए हमने सारे पकोरी तल लिए हैं इस तरह से आप भी तल लिए देखिए कितना सॉफ्ट बना है और अंदर से भी अच्छे से पक गया है तो इस तरह से हम पकोरी अतल लेंगे उसके बाद आपको दिखाते हैं ग्रेवी के लिए क्या क्या लिए हैं हमने एक प्यांज बरिस साइज की इसे बारी काट लिया है चार टमाटर कद्यू कसकर के लिए हैं आप चाहे तो पेस्ट बना लिजी इसक अच्राडर तलिया लहसुन की इसे हमने मिक्सर में पेस्ट बना लिए है और तरके के लिए लिया है हमने शरसो काली वाली और जीरा और होम में जो मसाला हम त्यार किये थे उसी से हम डालेंगे इसमें हैं गुल मीज है जीरा है धनिया पाउडर है और सुखी लाल मिज और दो सितिक तेजप्ता इसको हम बोन कर इसका शुक्राम त्यार करकर लिए है तो यह होमेड है इसी से हम मैसे डालेंगे सब जीय कर चलिए हमने कहाँ से तेल ज्यादा था फ्राय किये थे हमने निकाल दिया है और जितना हमको लगे हो उतना तेन हम इसमें डाल दिये हैं दो से तीन चम्मेच होगा अब इसमें हम तरका लगाते हैं आधे टी स्पून सरसो काली बाली और आधे टी स्पून जीरा जीरा हमारा चतक में लगेगा तरका तो हम इसमें डालेंगे त्यान जिसे हमने काटके रख लिया है ऐसे हम डाल ब्राउन होने तक भूल लेंगे तो देखिए हमारा प्याज हो गया है ब्राउन हो गया है अब इसमें हम डाल देते हैं पेस्ट जो हम बनाए थे इसे हम 2 सेकंड चला लेंगे उसके बाद इसमें हम डाल से डालेंगे तो लोग पास है तो डाल सकती है उसमें तीखा नहीं होता है सब्जी के कलर के लिए डाला जाता है जो कलर अच्छा हो तो आप डाल सकती है और इसमें हम डाल देंगे जो हमने हम में तो हमन मसाला जो त्यार किया है उसमें से हम डाल देंगे इस चमच से डेर चमच के लगवा छोटी चमच से और इसके मिला लेंगे अब इसमें हम डाल दें टोमाट्र जो हम कदूकस करे रके हैं टोमाट्र आम जय्दा इसलak यूज करते हैं जरी दे गाड़ी हो और जयूज मसाला कम लीज करते हैं और टमाटर हम ज्यादा ल्यृश ज़सर किसा है अगर चाहे तो इता जद ले लिए न सकती है अग्रो Δा में चैंड़ ज़िए तो स्वादमस सा नमक कर दो भी जंगा हुआ तो थोड़ा अंदास से ही डाले ज्यादा नहीं ज्याल से डाले अब इसे हम भून लेते हैं 5-20 मिनित लगेगा जो लगेगा मसाला अच्छे से भूनना चाहिए इसे सब्जी में टेस्ट आ जाए नहीं तो कच्चार आ जाएगा तो फिर सब्जी का टेस्ट बेकार हो जाएगा तब इसे हम धाक करके और ख्लेम को हमने लो नहीं किया है हाई ही रखा है क्योंकि हम चलाते हुए इसे भूनेंगे अगर आपको आपके तया तले में मसाला अगर लगे तो थासर पानए एड़ कर सकते हैं अब मसाला को भूनते हुए और लजसे सतर मेर्क लगे और हमने फ़र फ़र पानी एड़कर के भूना है क्योंकि तले में लग रहा था तो अच्छे से मसाला को भून ले इस तरह से अब इसमें हम डाल देते हैं ग्रेवी के लिए पानी यह सब्जी बहुत ही लाजवाब बनती है सचनी एक बर जरूर बना कर खाएं तो हमें इसमें दो गिलास पानी इस गिलास से डाल दिये हैं और इसे एक बर मिला लेते हैं थोड़ा सा कम तीन गिलास पानी हमने इसमें डाला आपको ग्रेवी जितना पतली यह गारी रखने है उतना पानी यह एड़ कर सकती हैं हैं कि इसमें हम ईठाब उभाला अब सिसके बाल हम किशन ठ्रेकृ डालेंगे इसको ढख नेते हैं एक यो और देख लेते हैं कि देखेृ हमारे गीवट में अच्छे सरे अब इसमें हम इसमें हम इसमें धुड्यृ से तीन मुझा आप सब्सक्वरी true habe दब देते हैं अब 2-3 मिनट इसको उबाल लेते हैं इतले देख लेते हैं 2-3 मिनट हो गया है तो देखें अच्छे से ये हमाई सब्जी त्यार हो गया है बनका और हम इतने गार ही रखेंगे अगर चाहिए और ज्यादा घार हो तो थोरा सा और वाल लीक्ति अभिणा फोई खर्ण और जोगार हो जाए गार हो जाएगा विनकि जो है थोरकों रश रश होता है तो इसी हम इसी टाइम мал Way बनकर देंगे हमारी वीडियो आपको अग Україं abdv केसी लगी हमारी रेसिपी आपको हमारी चैनल को सब्सक्राइब किजिए विडियो को लाइक किजिए फ्रेंस और फैमिली में शेयर किजिएगा तो फिर हम मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ तब तक घर में रहें स्वास्त रहें